जय हिंद। आइए अब हम लोग पार्लियामेंट्री सिस्टम या फिर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के बारे में जानेंगे। मूलतः भारत जो है पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को एडॉप्ट किया था आफ्टर इंडिपेंडेंस। लेकिन बहुत सारे ऐसे डेमोक्रेटिक नेशन हैं, बहुत सारे ऐसे लोकतांत्रिक देश हैं जहाँ की पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है, वहाँ किसी दूसरे फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जिसे प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट भी कहते हैं। तो इन दोनों को थोड़ा कंपैरिजन करके, इन दोनों में तुलनात्मक अध्ययन करके हम इसे समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। लेकिन हम सबसे पहले यह चीज़ को हम क्लियर कर लेते हैं कि भारत में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ठीक है। दूसरी बात कि केंद्र और राज्य सरकार है, दोनों जगह एक ही सिस्टम है, वो है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है। तो Indian Constitution जो है, भारतीय संविधान जो है, वह पार्लियामेंट्री सिस्टम को एडॉप्ट किया है, ठीक है। Parliamentary form of government centre as well as the state, मतलब जो राज्य सरकार की होती है ना लेजिस्लेटिव बॉडी, वहां भी यही सिस्टम है, और जो मुख्यमंत्री वगैरह चुने जाते हैं और केंद्र सरकार पे जो प्रधानमंत्री वगैरह का चयन होता है, वहां भी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ही है। तो सेंटर में आर्टिकल 74 एंड 75, अनुच्छेद मतलब चौहत्तरवां और अनुच्छेद पचहत्तरवां, और स्टेट में आर्टिकल 163 एंड आर्टिकल 164, ठीक है, अनुच्छेद एक और एक के अंतर्गत पार्लियामेंट्री या फिर पूरे के पूरे जो सिस्टम है पार्लियामेंट्री सिस्टम, उसका संचालन, उसकी रूल्स एंड रेगुलेशन जो भी है उसके अंतर्गत दिया हुआ है, ठीक है। तो पार्लियामेंट्री सिस्टम के कुछ फीचर्स क्या हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इसके बारे में भी जानेंगे। देखिए पहले देखते हैं कि जितने भी मॉडर्न डेमोक्रेटिक नेशन है, जो आधुनिक लोकतांत्रिक जितने भी देश हैं, ठीक है, ठीक है, वहाँ टू टाइप ऑफ जनरली है क्लासिफाइड किया गया है सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट। वहाँ की जो सरकारें होती हैं मूलतः दो तरह की होती हैं, पहला है पार्लियामेंट्री और दूसरा है प्रेसिडेंशियल, ठीक है। Parliamentary form of government and presidential form of government. तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में क्या होता है, जैसे भारत है, ठीक है, भारत के उदाहरण के तौर पे हम समझेंगे, लेकिन इसमें कई एक राष्ट्र हैं, आगे हम लोग पढ़ेंगे। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में क्या होता है कि एग्जीक्यूटिव, इस टर्म को अच्छे से जानिए, तीन ऑर्गन होते हैं सरकार के, पहला लेजिस्लेटिव विंग, दूसरा एग्जीक्यूटिव विंग और तीसरा जुडिशियरी। तो जुडिशियरी तो अपने आप में इंडिपेंडेंट है, ठीक है, लेकिन the relation between The legislative and the executive organ of the government define the nature whether it is parliamentary form of government or it is presidential form of government. जो संबंध लेजिस्लेटिव बॉडी और एग्जीक्यूटिव बॉडी के साथ जिस प्रकार का होता है वह उसके नेचर के अकॉर्डिंग ही हम यह निर्णय लेते हैं कि वह पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है या presidential form of government. For example, जैसे देखिए, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में क्या होता है कि executive is responsible to the legislature. Legislature कौन हो गया? जितने भी संसद जो चुन के आते हैं पार्लियामेंट में, ठीक है, लोकसभा में और राज्यसभा में दोनों में, वो संसद हुए लेजिस्लेचर, मतलब लेजिस्लेचर उसी को कहा जाता है कि जो विधायिका होती है। लेजिस्लेचर का हिंदी जो है, जो विधायक विधायिका कार्य करती है, मतलब जो नियम कानून को बनाती है, ठीक है। एग्जीक्यूटिव मतलब हो गया जो नियम को इंप्लीमेंट कराती है, एक्सक्यूट कराती है, जो नियम है, पॉलिसी है, स्कीम है, उसका पालन करवाती है, उसको हम एक्सक्यूटिंग, एक्सक्यूटिव, एक्सक्यूट करना मतलब तो क्रियान्वयन करना, ठीक है। और जुडिशरी तो न्यायपालिका सबको मालूम है। तो जो भी एग्जीक्यूटिव होंगे पार्लियामेंट में, they are responsible to the legislature. देखो फॉर एग्जांपल, एग्जीक्यूटिव में जितने भी मिनिस्टर वगैरह आ गए, और फिर परमानेंट वो तो हो गए, कह सकते हैं कि टेम्पोररी एग्जीक्यूटिव, जैसे हर एक पाँच साल के लिए चुने जाते हैं मंत्री वगैरह, लेकिन कुछ परमानेंट एग्जीक्यूटिव भी रहते हैं, जैसे जितने भी सेक्रेटरी वगैरह हो गए, ज्वाइंट सेक्रेटरी वगैरह से लेकर नीचे एक कह सकते हैं कि क्लर्क किरानी तक, वो सब सारे एग्जीक्यूटिव मेंबर, मतलब जो उस, उस पॉलिसी, सरकार की पॉलिसी, सरकार की नीतियों को धरातल पर उतारती है, उसका इम्प्लीमेंटेशन करवाती है, उसे लागू करवाती है। जितने पुलिस फोर्स हो गए, जितने भी कलेक्टर वगैरह होते हैं, they are the member of permanent executive wing और ऑर्गन। तो जो भी एग्जीक्यूटिव होते हैं ना, वो legislature, legislature in the sense कि जो पार्लियामेंट है, जो संसद है, जहां विधायी कार्य होते हैं, उसके प्रति जवाबदेह होते हैं, उसके प्रति रिस्पॉन्सिबल होते हैं। क्लियर हो गया? पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में executive is responsible to the legislature for its policies and act. जो भी जैसे मंत्री के द्वारा कोई कानून नियम जो है इंप्लीमेंट कराना है या स्कीम को लॉन्च कर दी है सरकार, तो वो लेजिस्लेचर के प्रति जवाबदेह होती है, इन द सेंस कि पार्लियामेंट में उससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि भाई आपने इस पॉलिसी को जैसे लॉन्च किया, इसे इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, इसमें यह खामियां हैं, इसके यह नकारात्मक प्रभाव पड़ रहे हैं या सकारात्मक प्रभाव पड़ रहे हैं। देखते हो क्वेश्चन आवर होता है या फिर जो भी बिल वगैरह आते हैं तो लेके, तो उसमें जो है संसद लोग उससे प्रश्न पूछते हैं, उसमें डिबेट होता है, डिस्कशन होता है। मतलब संसद के प्रति जो एग्जीक्यूटिव विंग होंगे वह जवाबदेह उनका होता है, उन्हें वहां जवाब देना होता है।
पार्लियामेंट में उसे जो है जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहते हैं उसे क्वेश्चंस पूछते हैं। मतलब जो विधायक लेजिस्लेटिव पावर है उसके वो सबॉर्डिनेट एक प्रकार के अधीनस्थ, मतलब उसके प्रति उनको जवाब, जवाब देना होगा। तो ये है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ सिस्टम में, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में वो अपने पॉलिसीज, अपनी नीतियों के लिए और अपने कार्यों के लिए किस प्रकार से, कोई कोई सरकारें हैं कि पॉलिसी को अच्छे से इंप्लीमेंट करती है तो उसकी प्रशंसा भी की जाती है। जो सरकार अच्छे से पॉलिसी का एक्सिक्यूशन नहीं करती है उसकी आलोचना भी होती है। यही तो लोकतंत्र, लोकतांत्रिक व्यवस्था है। तो यही है एग्जीक्यूटिव इज रिस्पॉन्सिबल। जो भी एग्जीक्यूटिव विंग के मेंबर होंगे, एग्जीक्यूटिव चाहे परमानेंट हो या temporary executive, both are responsible for the legislature for its policies and act. Clear हो गया, ये बात ध्यान में रखना। और इसके बाद जब हम प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ पढ़ेंगे तो उससे देखना हम कंपेयर करके पढ़ें। दूसरा है cabinet government. Cabinet government in the sense कि जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में होते हैं उसमें देखते हो कैबिनेट के मंत्री वगैरह होते हैं। इसमें बहुत सारे किचन कैबिनेट हो गए, काउंसिल मिनिस्टर हो गए, लेकिन मूलतः इसे कैबिनेट की सरकार भी कही जाती है। मंत्रिमंडल, केंद्रीय मंत्रिमंडल, ठीक है, सेंट्रल कैबिनेट या फिर कैबिनेट गवर्नमेंट, ठीक है, जिसके अंतर्गत जो भी मंत्री वगैरह होते हैं उसका एक कैबिनेट होता है। इसे Westminster model of government भी कहा जाता है, क्योंकि यह ब्रिटेन से प्रारंभ हुआ। सबसे पहले यह पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है, तो इसे वेस्टमिनिस्टर मॉडल भी कहा जाता है। आगे एग्जाम्पल में इंडिया हो गया, जापान हो गया, कनाडा हो गया, ब्रिटेन हो गया, ये सब तमाम देशों में, मैं भारत का उदाहरण आपको समझने में आसानी हो, लेकिन अन्य जो भी राष्ट्र हैं जैसे जापान है, कनाडा है, ब्रिटेन है, इन राष्ट्रों में भी जो है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है। आगे है रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, एक प्रकार से जवाबदेह सरकार होते हैं, क्योंकि उन्हें लेजिस्लेचर और पार्लियामेंट में जवाब देना होता है, ठीक है, तो एक प्रकार से they are responsible government. Responsible in the sense कि उन्हें अपने द्वारा किए गए कार्यों को लेकर उनसे जब प्रश्न पूछे जाते हैं तो उनका उत्तर देना होता है, they are accountable, ठीक है, responsible government and cabinet accountable to the parliament. और जो भी कैबिनेट के मिनिस्टर वगैरह होते हैं, ठीक है, वो अकाउंटेबल होते हैं, उनकी जवाबदेही बनती है कि वह पार्लियामेंट, मतलब पार्लियामेंट मतलब क्या हुआ, पार्लियामेंट मतलब लेजिस्लेटिव जो नियम कानून बनाती है विधायिका, तो उस विधायिका के प्रति इनकी जवाबदेही होती है, they are accountable to the parliament. Parliament में कौन होते हैं भाई, तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, संसद वगैरह ही तो क्वेश्चन पूछते हैं। आगे है enjoy office till enjoy confidence. Confidence मतलब मेजोरिटी। इस पार्लियामेंट्री सिस्टम में जो है तब तक वह सत्ता में बने रहेंगे जब तक इनके पास बहुमत है। चुनाव तो पांच साल में होने हैं, लेकिन मान लो अगर तीन साल में ही इनकी बहुमत चली जाती है तो ये खत्म हो जाएंगे, मतलब डिजॉल्व हो जाएंगे, फिर से इलेक्शन होगा, या फिर जो भी अदर अगर अपोजिशन कोलाइजन बना के सरकार बनाती है तो वो अलग बात है। बट ये तब तक सत्ता में बने रहेंगे जब तक इनके पास बहुमत है, कॉन्फिडेंस है। क्लियर हो गया? एंड प्राइम मिनिस्ट्रियल गवर्नमेंट भी इसे कहा जाता है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को प्राइम मिनिस्टरशिप या फिर प्राइम मिनिस्ट्रियल गवर्नमेंट भी कहा जाता है, क्योंकि इस फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में पार्लियामेंट, या आप कह सकते हैं कि इस सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट में, पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट में जो है प्राइम मिनिस्टर है ना, उसका रोल, उनका योगदान बहुत अहम हो जाता है। उनकी बातों की कीमत या फिर उनको पूरे के पूरे कैबिनेट मैनेजमेंट की जो उनकी ट्रिक्स होती है, उनकी एक अपनी विजन होता है, अपनी आइडियोलॉजी होता है, एक अपना कह सकते हैं ना कि काम करने का तरीका होता है। तो प्राइम मिनिस्टरशिप ऑफ गवर्नमेंट भी इसे कहा जाता है, प्राइम मिनिस्ट्रियलशिप ऑफ गवर्नमेंट, जिसमें कि प्रधानमंत्री का रोल को देखते हुए, प्रधानमंत्री के अहम रोल को देखते हुए इन्हें प्राइम मिनिस्ट्रियलशिप ऑफ गवर्नमेंट भी कहा जाता है। तो ये क्लियर हो गया पहला चीज कि मॉडर्न डेमोक्रेटिक सिस्टम में पार्लियामेंट्री सिस्टम के कुछ हमने कैरेक्टरिस्टिक्स को जाना और यह जानने का प्रयास किया कि इसमें किन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होते हैं। अब आ जाते हैं प्रेसिडेंशियल, ठीक है, आते हैं एग्जीक्यूटिव। मैंने पहले ही बताया एग्जीक्यूटिव क्या होता है, जो रूल्स को इंप्लीमेंट कराने वाला, एक्सिक्यूट करता हो, जिसका क्रियान्वयन करना होता हो, is not responsible to the legislature. इस प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो एग्जीक्यूटिव होता है, जो रूल्स एंड रेगुलेशन को इंप्लीमेंट कराता है, ठीक है, वो लेजिस्लेचर, वो विधायिका के प्रति जवाबदेह नहीं होता है, जो नियम कानून को मुख्यतः जो है बनाती है, उसके प्रति इनकी कोई जवाबदेही नहीं होती है, ठीक है। दूसरा है for, for its policy and act and constitutionally independent, एक प्रकार से एक संवैधानिक रूप से या इंडिपेंडेंट होकर काम करते हैं। जैसे अमेरिका का राष्ट्रपति, वो पार्लियामेंट वगैरह में जवाब नहीं देते, वो सीधे जनता को जवाब देते हैं। जैसे अभी हमारे प्रधानमंत्री मोदी हैं, वो संसद जाते हैं, पार्लियामेंट जाते हैं, पार्लियामेंट में बहस होती है, उसमें वो पार्टिसिपेट करते हैं, कोई अगर मेंबर क्वेश्चन पूछते हैं तो उसके जवाब देते हैं। क्लियर हो गया? अमेरिका के राष्ट्रपति देखे हो कभी प्रेसिडेंट, अ, पार्लियामेंट जाते हुए या लेजिस्लेटिव बॉडी जो वहां की वहां जाते हुए? नहीं, क्योंकि वो उनके प्रति जवाबदेह उनका नहीं बनता है। वो सिटीजन को डायरेक्ट जवाब देते हैं और सिटीजन के लिए, सिटीजन के द्वारा डायरेक्ट उनका चुनाव होता है।
प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट का यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट का दे आर डायरेक्टली इलेक्टेड, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री जो हैं दे आर इनडायरेक्टली इलेक्टेड, चुने जाते हैं एक संसद के रूप में, चाहे राज्यसभा का संसद हो या फिर लोकसभा का संसद हो, लेकिन प्रधानमंत्री पद का कोई चुनाव नहीं होता। वो जितने भी मेंबर होते हैं, जो मेजोरिटी में सरकार बनाती है वो निर्णय लेती है, मतलब एक प्रकार से कि ये हमारे प्रधानमंत्री होंगे। ये भी होते हैं, मतलब इलेक्टेड ही होते हैं, मतलब जो भी चुन कर आते हैं संसद वो उन्हें चुनते हैं, लेकिन इनका डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता, जनता इन्हें डायरेक्ट वोट नहीं देती। यहाँ अमेरिका में क्या है कि जैसे ट्रंप का चुनाव हुआ, अभी जो बाइडेन का चुनाव हुआ, ये प्रेसिडेंट का चुनाव होता है, डायरेक्ट प्रेसिडेंट चुने जाते हैं, ठीक है। तो यही चीज़ें हैं। और ये जो डायरेक्ट चुने जाने के कारण भी है कि वो सिर्फ जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं और लेजिस्लेटर के प्रति कोई इनकी जवाबदेही नहीं बनती। क्लियर हो गया। और ये एक प्रकार से संवैधानिक रूप से स्वतंत्र होता है यह पद। आगे है, इनकी जो टर्म और ऑफिस होती है निर्धारित होती है, जैसे चार साल है अमेरिका में, किसी देशों में पाँच साल होता है, ठीक है। और इनकी जो ऑफिस है यह भी निर्धारित होता है। ये नॉन रिस्पॉन्सिबल भी इन्हें गवर्नमेंट कहा जाता है कि जो कि लेजिस्लेचर के प्रति रिस्पॉन्सिबल नहीं है। आगे है नॉन पार्लियामेंट्री कहा जाता है, भाई पार्लियामेंट्री नहीं है, प्रेसिडेंशियलशिप है, तो इसे नॉन पार्लियामेंट्री ही कहा जाएगा। जैसे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का उदाहरण दिया, ब्राजील है, रसिया है, श्रीलंका है, श्रीलंका में भी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। आगे है डायरेक्टली इलेक्टेड, सभी को मालूम है जो बाइडेन हो गए, ठीक है, या फिर अमेरिका के राष्ट्रपति का जब भी चुनाव होता है तो हमेशा चर्चा में रहता है क्योंकि एक पावरफुल कंट्री है, वर्ल्ड का सुपर पावर है। अभी जो बाइडेन के देखते हो सत्ता हस्तांतरण में कितना ट्रंप और उनके समर्थकों या फिर जो बाइडेन के जो है कितना कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, खैर वो एक अलग मैटर है। लेकिन यहाँ डिफरेंसेस यही है पार्लियामेंट्री और presidential form of government, two type of government होते हैं जो कि मॉडर्न डेमोक्रेटिक नेशन जो एडॉप्ट करते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया पार्लियामेंट्री और प्रेसिडेंशियल। एक एक पॉइंट को मैंने एकदम अलग अलग करके ही इसलिए लाइन खींच के इसमें समझाने का प्रयास किया। तो आज के लिए इतना ही। यह समझ में आ गया कि भारत जो है में प्राइम मिनिस्टरशिप ऑफ गवर्नमेंट है, वेस्टमिनिस्टर मॉडल कहें, कैबिनेट मिनिस्टर कहें या फिर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहें, पार्लियामेंट्री सिस्टम कहें, ठीक है, कैबिनेट सिस्टम कहें, जिस भी प्रकार से आप इसे कह सकते हैं। Is that clear? इसके इंपॉर्टेंट फीचर भी हम लोगों ने देख लिया, ठीक है। अब इस क्लास को अब हम यहीं समाप्त करते हैं। अब हम यह जानने का प्रयास करेंगे, बहुत सारे अभी क्वेश्चन उठ रहे हैं, उठ रहे हैं कि आखिर भारत ने पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को क्यों अडॉप्ट किया, या फिर पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट के और क्या डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स हैं, ठीक है। इन तमाम चीज़ों को हम एक एक प्रश्नों को हम जो है एक एक वीडियो में इसे कवर करेंगे। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास अगले वीडियो में। और so that's all. If you are the first time on my channel, like it, share it as well as subscribe it, also press the bell icon. And if there were any queries, comments, suggestion, advice, you may comment in the comment box. Thank you once again. Have a great day.